Hello and very good evening प्यारे दोस्तों। सो, हमने मध्य प्रदेश सड़क परिवहन निगम चैप्टर को कंप्लीट कर लिया था। आज uh, उसी के अंतर्गत आज हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को लगाएंगे। सो, आज से हम स्टार्ट करेंगे मध्य प्रदेश सड़क परिवहन निगम के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। सो, आपका जो पहला क्वेश्चन है, चलिए, तो इसमें टोटल 25 क्वेश्चन है, जिनमें से पहला क्वेश्चन आपके सामने है, राष्ट्रीय राजमार्ग किसे कहते हैं? तो राष्ट्रीय राजमार्ग किसे कहते हैं ये हमने पढ़ा था। राष्ट्रीय राजमार्ग क्या होता है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग देश के प्रमुख नगरों एवं प्रदेश की राजधानियों को जोड़ने वाले मार्ग। क्या होता है राष्ट्रीय राजमार्ग? ऐसे राष्ट्रीय राजमार्ग, ऐसे मार्ग जो देश के प्रमुख बड़े-बड़े महानगरों एवं प्रदेशों की राजधानियों को आपस में कनेक्ट करते हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग। क्लियर हो गया? तो राष्ट्रीय राजमार्ग किसे कहते हैं? देश के प्रमुख नगरों एवं प्रदेश की राजधानियों को जोड़ने वाले मार्ग। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट इसमें होगा नहीं। ऑप्शन फर्स्ट क्या है? राजधानी से आने जाने वाले मार्ग, बिल्कुल नहीं होगा। राजाओं के नाम से रखे जाने वाल, वाले मार्ग बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही है, जो देश के प्रमुख नगरों एवं राजधानियों को आपस में कनेक्ट करते हैं। चलिए, ये हो गया हमारा राष्ट्रीय राजमार्ग, पहला question. Question number second, question number second ये बोलता है मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो हमने ये बहुत डिटेल में पढ़ा था। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है आपका एन एच ट्वेंटी सेवन होगा, नहीं होगा। अगला कौन सा है? एन एच फिफ्टी नाइन होगा, ये भी नहीं होगा। N H three three nine B बिल्कुल आपका होगा, एंड एन एच सेवेंटी सिक्स बिल्कुल नहीं होगा। तो N H three three nine B हमने पढ़ा था कि ये मध्य प्रदेश के किस जिले में है? छतरपुर जिले में। और छतरपुर जिले में N H three three nine B Bamitha से कहाँ जाता है? खजुराहो तक जाता है, बमीठा से खजुराहो तक। तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा national highway N H three three nine B है, जो कि बमीठा से खजुराहो तक जाता है। और इसकी कुल लंबाई भी हमने पढ़ी थी, कितनी थी? नाइन किलोमीटर। तो नाइन किलोमीटर, ठीक है। तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? N H three three nine B. और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच थ्री। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number third. Question number third ये बोलता है मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? तो मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम की स्थापना आपको अच्छे से पता है, हमने पढ़ा था एक जून नाइनटीन एक जून नाइनटीन सिक्सटी टू को, ठीक है ना। एक जून उन्नीस सौ बासठ को मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम की स्थापना की गई थी, जिसे कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार दो को मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा अधिसूचना जारी करके समाप्त कर दिया गया था। ओके, तो मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बासठ।
यानी इसका पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, question number fourth. Question number fourth बोलता है मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सड़कों का घनत्व किस जिले में है? तो देखिए मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सड़कों का जो घनत्व है वो सतना जिले में है। ठीक है, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सड़कों का घनत्व किस जिले में है? सतना जिले में सबसे अधिक घनत्व है। अब ये घनत्व क्या होता है? तो घनत्व होता है जो उस जिले का जो भी पर्टिकुलर एरिया हो उस एरिए में सड़कों की डेंसिटी कितनी है, मतलब सड़कें कितनी पास पास से होकर गुजरी हैं या, या, या उस एरिए में या एकांक क्षेत्रफल में से होकर गुजरने वाली सड़कों की संख्या। तो सतना जिले के क्षेत्रफल में से गुजरने वाली सड़कों की संख्या जो है सबसे अधिक है और सड़कें आपस में कैसी हैं? घनी हैं। तो घनी हैं तो सड़कों का घनत्व भी किस जिले में सबसे अधिक है? तो सतना में सड़कों का घनत्व सबसे अधिक है, यानी सतना जिले के क्षेत्रफल में से होके सबसे अधिक सड़कें गुजरती हैं। अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि बताइए सड़कों की लंबाई सबसे अधिक किस जिले में है, तो याद रखिएगा सड़कों की लंबाई सबसे अधिक है आपकी सीधी जिले में। सीधी जिले में सड़कों की लंबाई सर्वाधिक है। ठीक है, तो ये सत्रह दो हज़ार सत्रह अठारह के आंकड़ों के ऊपर आधारित है। ठीक है, और क्योंकि अभी इसमें कोई ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है तो क्वेश्चन आएगा कि मध्य प्रदेश में सड़कों का घनत्व सबसे अधिक किस जिले में है, तो आपका आंसर होगा सतना जिला। और सड़कों की लंबाई सबसे अधिक किस जिले में है, तो सीधी जिले में है। अगला क्वेश्चन हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, मध्य प्रदेश का दूसरा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग। तो देखिए मध्य प्रदेश का जो सबसे पहला सबसे लंबा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो तो क्या है, एन एच थ्री है। और ये एन एच थ्री कहाँ से कहाँ तक जाता है, तो आगरा से मुंबई तक जाता है। ठीक है, आगरा से मुंबई तक ये जाता है। लेकिन इन्होंने पूछा है कि सेकंड लार्जेस्ट, तो दूसरे नंबर पे आता है आपका एन एच फोर्टी फोर, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या चवालीस। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या चवालीस जम्मू एंड कश्मीर से कहाँ तक जाता है, तो कन्याकुमारी तक जाता है। जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक जाता है। तो मध्य प्रदेश का दूसरे सबसे लंबा, दूसरा सबसे लंबा जो नेशनल हाईवे है वो है आपका एन एच फोर्टी फोर, यानी इसका आंसर सही हो जाएगा सेकंड नंबर का एन एच फोर्टी फोर। ठीक है, अब एक चीज और याद रखिएगा कि जो एन एच फोर्टी फोर है वो देश का पहले नंबर का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। एन एच फोर्टी फोर देश का पहले नंबर का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, भले ही मध्य प्रदेश का वो दूसरे नंबर का हो। ठीक है, क्लियर हो गया। तो मध्य प्रदेश का दूसरे नंबर का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच फोर्टी फोर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, दो हज़ार अठारह उन्नीस के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार मध्य प्रदेश में जिला मार्गों की लंबाई कितनी है? तो हमने ये क्वेश्चन भी पढ़ा था। तो मध्य प्रदेश में जो जिला मार्गों की लंबाई है 2018-19 का जो आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार मध्य प्रदेश में जिला मार्गों की लंबाई 22,129 किलोमीटर है। ठीक है, जिला मार्गों की लंबाई कितनी थी वहाँ पे? 22,129 किलोमीटर है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका इसमें सही हो जाएगा। तो मध्य प्रदेश में 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार जिला मार्गों की कुल लंबाई 22,129 किलोमीटर है। चलिए अगला क्वेश्चन पे हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, परिवहन नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो देखिए ये क्वेश्चन भी हमने पढ़ा था। हमें पता है कि मध्य प्रदेश सड़क परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? तो 1 जून 1962 को हुई थी। इसके बाद इसका विघटन कब कर दिया गया था? तो 31 दिसंबर 2002 को मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम का विघटन कर दिया गया था। तो इसका मतलब है वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम संचालित नहीं है, यानी इससे संचालित होने वाली बसें मध्य प्रदेश में नहीं है। अब तो ये तो खत्म हो गया। तो मध्य प्रदेश सरकार ने क्या किया? मध्य प्रदेश सरकार ने ये बोला कि हम परमिट सिस्टम जारी करेंगे, यानी कि अनुबंध के आधार पर हम बसों को लेंगे और उनको परमिशन देके हम उनको चलवाएंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से मध्य प्रदेश सरकार ने क्या किया, परिवहन नीति लागू की। परिवहन नीति में क्या होता है कि यहाँ, यहाँ पर गवर्नमेंट की कोई बस नहीं होती है। गवर्नमेंट किसी भी प्राइवेट ऑपरेटर की बस को, कोई भी private operator, private bus operator आके अपनी बसों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक चलवाने के लिए क्या कर सकता है, परमिट ले सकता है। तो आपने देखा होगा मध्य प्रदेश में कोई भी गवर्नमेंट बस नहीं है और जो भी गवर्नमेंट बस हैं वो सब निजी बस ऑपरेटरों की बसें हैं और उनको ही क्या किया जाता है, एक साल या दो साल का क्या किया जाता है, अनुबंध गवर्नमेंट कर लेती है और गवर्नमेंट के आधार पर वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर उन्हीं बसों को चलवाते हैं। तो मध्य प्रदेश में वर्तमान में अनुबंध प्रणाली प्रचलित है। ठीक है, अनुबंध प्रणाली के आधार पर बसों का संचालन होता है। तो ये अनुबंध प्रणाली, इसी सिस्टम को क्या बोलते हैं, परिवहन नीति। तो मध्य प्रदेश, तो परिवहन नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, मध्य प्रदेश है। ठीक है भाई, तो ये कहलाती है मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर सही हो जाएगा मध्य प्रदेश। ठीक है, तो मध्य प्रदेश अनुबंध के आधार पर बसों को संचालित करता है। ओके, अगला जो क्वेश्चन है वो है मध्य प्रदेश के किस जिले में driving training track, driving sorry Madhya Pradesh के किस जिले में ड्राइविंग ट्रैक का निर्माण किया गया। देखिए ड्राइविंग ट्रैक क्या होता है, जब भी आप लाइसेंस बनवाने जाते हो तो गवर्नमेंट आपका टेस्ट लेती है, तो उस टेस्ट लेने के लिए ना एक ड्राइविंग ट्रैक का निर्माण किया गया है। ठीक है, और मध्य प्रदेश में अभी ये सिर्फ एक ही जगह पे हो पाया है। अगर देश की बात की जाए तो हरियाणा में ड्राइविंग ट्रैक है, तो हरियाणा की तर्ज पे मध्य प्रदेश सरकार ने भी अपने यहाँ पे ड्राइविंग ट्रैक का निर्माण किया है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश के किस जिले में ड्राइविंग ट्रैक है? तो इसका आंसर होगा आपका इंदौर। इंदौर जिले में ड्राइविंग ट्रैक की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ पर ड्राइविंग ट्रैक कुछ इस टाइप का होता है कि ये होता है, फिर ये सड़क होती है, फिर ये सड़क होती है, फिर ये टर्न लेते हैं। तो मतलब यहाँ पे आपको टेस्ट करते हैं कि आप बाइक में टर्न ले पाते हैं, बैक ले पाते हैं, किस प्रकार से आप गाड़ी को मोड़ पाते हैं। तो ये ड्राइविंग ट्रैक होता है। तो मध्य प्रदेश के किस जिले में ड्राइविंग ट्रैक का निर्माण किया गया है? तो इंदौर जिले में ड्राइविंग ट्रैक का निर्माण किया गया है। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश के किस जिले में ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल, देखिए वो था ड्राइविंग ट्रैक लास्ट वाला क्वेश्चन, और ये क्या है ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल। तो केंद्र सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश के किस जिले में ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल का निर्माण कराया गया है? तो केंद्र सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले के पांडुरना में, ठीक है, छिंदवाड़ा जिले के पांडुरना में किसका निर्माण कराया गया है? ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल का निर्माण कराया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, छिंदवाड़ा का पांडुरना। तो छिंदवाड़ा के पांडुरना में केंद्र सरकार के सहयोग से ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल का निर्माण कराया गया है। अगला question, question number ten. Question number ten क्या बोलता है? मध्य प्रदेश का सबसे छोटा बस स्टैंड किस जिले में है या कौन सा जिला है, कहाँ का बस स्टैंड सबसे छोटा है? क्वेश्चन क्या है फिर से सुनिएगा, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा बस स्टैंड किसे कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा बस स्टैंड कहा जाता है आपका खरगोन को। ठीक है, खरगोन मध्य प्रदेश का सबसे छोटा बस स्टैंड है। ओके, चलिए next question, question number eleven, Madhya Pradesh का चौराहा किसे कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश का चौराहा बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। तो देखिएगा मध्य, ये है आपका ब्यावरा। ठीक है, ब्यावरा से होके दो नेशनल हाईवे गुजरते हैं, कौन कौन से? एक तो N H three, national highway three, ठीक है, तो ये आगरा से कहाँ जाता है? बॉम्बे जाता है, इंदौर होता हुआ, तो इसको बोलते हैं हम एन एच थ्री। और दूसरा जो नेशनल हाईवे है वो जबलपुर से स्टार्ट होता है और जबलपुर से स्टार्ट होके ब्यावरा होते हुए कहाँ जाता है? जयपुर तक जाता है। तो देखिएगा ब्यावरा को मध्य प्रदेश का चौराहा कहा जाता है, क्योंकि ब्यावरा से होके आप इंदौर, मुंबई जा सकते हो, ब्यावरा से होके आप आगरा, आगरा के आगे क्या है, दिल्ली तक जा सकते हो। ब्यावरा से अगर आप इस साइड में आओगे तो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे आपको ब्यावरा से अगर आप इस साइड आओगे तो यहाँ पे क्या है, जबलपुर है, और क्या पड़ जाएगा, भोपाल आपका इस साइड पड़ जाएगा। और इस साइड अगर आप जाओगे तो राजस्थान में कहाँ चले जाओगे आप, जयपुर चले जाओगे। तो <clears throat> Madhya Pradesh का चौराहा किसे कहा जाता है, ब्यावरा को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ से एन एच थ्री और ये जबलपुर जयपुर वाला जो नेशनल हाईवे है इसको बोलते हैं N H twelve, national highway संख्या ट्वेल्व। तो ब्यावरा से होकर ही नेशनल हाईवे संख्या थ्री एवं नेशनल हाईवे संख्या बारह गुजरती है। इसके अलावा और भी बहुत सी सड़कें आपके ब्यावरा से होकर गुजरती हैं, इसलिए ब्यावरा को मध्य प्रदेश का चौराहा कहा जाता है। Okay, next question, question number twelve, निम्न में से कौन सी संस्था बस स्टैंडों के विकास एवं रखरखाव के लिए उत्तरदायी है? देखिए बस स्टैंडों के विकास एवं रखरखाव के लिए तो क्या लोक निर्माण विभाग करता है? नहीं करता है। तो बस स्टैंडों का विकास लोक निर्माण विभाग के द्वारा तो नहीं किया जाता, क्योंकि लोक निर्माण विभाग क्या करता है, सड़कों का निर्माण एवं मरम्मत का काम करता है। कौन सी सड़कों का निर्माण एवं मरम्मत करता है? तो लोक निर्माण विभाग का काम होता है स्टेट हाईवे एवं डिस्ट्रिक्ट रोड जो होती हैं, जो जिला मार्ग होते हैं, उनका निर्माण एवं मरम्मत की जिम्मेदारी स्टेट, स्टेट लोक निर्माण विभाग के द्वारा यानी कि राज्य लोक निर्माण विभाग के द्वारा की जाती है। ओके, सेकंड ऑप्शन है मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम, ये तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये तो बंद हो चुका है। और थर्ड ऑप्शन है Madhya Pradesh intercity transport authority. तो देखिए थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सी संस्था बस स्टैंडों के विकास एवं रखरखाव के लिए उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर होगा Madhya Pradesh inter transport authority. तो Madhya Pradesh inter transport authority ही बस स्टैंडों का विकास एवं रखरखाव मध्य प्रदेश के अंदर करती है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, महिलाओं के लिए निःशुल्क ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की योजना कब से आरंभ की गई? तो महिलाओं के लिए निःशुल्क ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की योजना का आरंभ किया गया था 28 दिसंबर 2015 से। कब से? 28 दिसंबर 2015 से। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो महिलाओं के लिए मध्य प्रदेश में निःशुल्क ड्राइविंग लाइसेंस की नीति कब से लागू की गई? 28 दिसंबर 2015 से ये योजना प्रारंभ की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 14, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का शुभारंभ कब हुआ? देखिए प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, इसके द्वारा क्या होता है कि जो गांव जो होते हैं जिनमें सड़कें नहीं होती या जो मुख्य मार्ग से नहीं जुड़े होते, तो ऐसे गांवों को प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के माध्यम से बारहमासी सड़कों से जोड़ा जाता है। तो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का जो शुभारंभ किया गया था वो 25 दिसंबर 2000 से किया गया था। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। तो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का शुभारंभ 25 दिसंबर 2000 से किया गया था। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question number 15, question number 15 ये बोलता है कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत सामान्य गांव अथवा विकास खंड को बारहमासी सड़कों से जोड़ा जाएगा। मतलब कौन से, किस सामाजिक, किस सामान्य गांव अथवा विकास खंड को। तो देखिए प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना में कंडीशन है, उसमें क्या कंडीशन है कि उसमें कंडीशन इस प्रकार से है। एक तो ये है कि कंडीशन सामान्य गांव के लिए है, ठीक है, एक कंडीशन सामान्य गांव के लिए है। दूसरी कंडीशन जो है, दूसरी कंडीशन आदिवासी गांव के लिए है। तो दोनों कंडीशन हम देख लेते हैं। तो सामान्य गांव के लिए कंडीशन क्या थी कि ऐसे सामान्य गांव जिनकी आबादी या तो 500 हो या 500 से अधिक हो, या फिर ऐसे आदिवासी गांव जिनकी आबादी कितनी हो, 250 हो या 250 से अधिक हो। तो ये दो कंडीशन है, ये आपको याद रखना है। तो इसमें क्या पूछा है, फिर से क्वेश्चन देखिएगा, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत किस सामान्य गांव अथवा विकासखंड को बारहमासी सड़कों से जोड़ा जाएगा। तो इसमें बात की गई है सामान्य गांव की, ना कि आदिवासी गांव की बात की गई है। तो सामान्य गांव के लिए कंडीशन क्या है, ऐसे सामान्य गांव जिनकी जनसंख्या या तो 500 हो या 500 से अधिक हो। तो ये ऑप्शन हम ढूंढ लेते हैं। तो ऐसे सामान्य गांव जिनकी जनसंख्या 800 से ऊपर हो, बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये तो इसमें कहीं लाइन लिखी ही नहीं है, ठीक है। और ऐसे गांव जिनकी जनसंख्या 250 से अधिक लेकिन 500 से कम हो, तो देखो 250 से अधिक तो आप आदिवासी पे पहुंच गए, आदिवासी का उन्हें आदिवासी गांव के बारे में कोई बात नहीं की गई है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। ऑप्शन नंबर थर्ड, ऐसे गांव जिनकी जनसंख्या 500 से अधिक हो, तो ये सही है। तो सामान्य गांव के लिए कंडीशन क्या है, सामान्य गांव के लिए कंडीशन यही है कि ऐसे गांव जिनकी जनसंख्या क्या हो, जिनकी जनसंख्या 500 या इससे अधिक हो, ये सामान्य गांव के लिए कंडीशन है। अगर इसमें पूछता आदिवासी गांव के लिए क्या कंडीशन थी, तो ऐसे आदिवासी गांव जिनकी जनसंख्या 250 या इससे अधिक हो, ठीक है। तो इसमें सिर्फ क्वेश्चन में क्या था, सामान्य गांव। तो सामान्य गांव के लिए कंडीशन क्या थी, ऐसे गांव जिनकी जनसंख्या 500 या इससे अधिक हो। तो ये प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में ये कंडीशन, ये शर्त रखी गई है कि ये किन के लिए ये सड़कें बनाई जाएंगी, तो सामान्य गांव के लिए ऐसे गांव जिनकी जनसंख्या 500 या इससे अधिक हो, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 ये कहता है कि 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के माध्यम से कितने किलोमीटर नई सड़कों का निर्माण किया गया, ठीक है। क्या होता है, 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के माध्यम से कितने किलोमीटर नई सड़कों का निर्माण किया गया। तो देखिएगा 2018-19 के आंकड़ों के अनुसार 4000 किलोमीटर, 4000 किलोमीटर नई सड़कों का निर्माण प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के माध्यम से किया गया। तो ये आपको याद रखना है कि 4000 किलोमीटर नई सड़कें बनाई गई हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना कब से प्रारंभ हुई? क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना, तो देखिए मध्य प्रदेश में दो तरह की योजनाएं चलती हैं, एक तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना और दूसरी है मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना। अब मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना में उन गांवों को आपस में जोड़ा जाता है जिन्हें प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में, ठीक है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में नहीं जोड़ा गया। क्लियर हो गया? तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना में उन्हीं गांवों को बारहमासी सड़कों से जोड़ा जाता है जिन्हें प्रधानमंत्री सड़क योजना में कवर नहीं किया गया। तो ऐसे गांवों के लिए योजना चलती है जिसे बोलते हैं मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना। अब ये मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना कब से प्रारंभ हुई थी? तो 2010-11 से प्रारंभ हुई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना मध्य प्रदेश में 2010-11 से प्रारंभ की गई थी। उस समय मुख्यमंत्री थे शिवराज सिंह चौहान जी। क्लियर हो गया भाई, कोई डाउट तो नहीं क्वेश्चन में? चलिए, तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना में और डिटेल में आपको देखना है, देख लो, ऐसे गांव इसमें कवर किए जाते हैं जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में कवर नहीं हो पाए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। अब देखिए डिटेल में पूछ लिया इन्हें, यहाँ पे आपको और डिटेल में समझ में रहेगा। मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत सामान्य एवं आदिवासी क्षेत्रों में किन गांवों को बारहमासी सड़कों से जोड़ा जाएगा? देखिए भाई, ये अच्छा क्वेश्चन है और इसमें दोनों कंडीशन पूछ ली है उन्होंने। दोनों कंडीशन कौन सी पूछ ली है? उनने पूछ लिया है कि एक तो सामान्य, सामान्य गांव और दूसरा उन्होंने पूछ लिया है कि जो आदिवासी गांव हैं। तो देखिए ये भी आप देख लो। तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शर्त हम पढ़ चुके थे, अब हम देखने जा रहे हैं किसकी, मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना की शर्त। तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना की शर्त यही है कि जो सामान्य क्षेत्र के जो गांव हैं, सामान्य क्षेत्र, सामान्य क्षेत्र के जो गांव हैं उनकी जनसंख्या 500 या उससे कम, माइनस का मतलब क्या हो गया, कम। जबकि प्रधानमंत्री में हमने क्या लगाया था, प्लस। प्रधानमंत्री में कंडीशन क्या थी, प्रधानमंत्री सड़क योजना में कंडीशन थी कि 500 या उससे अधिक हो सामान्य गांव के लिए, और यहाँ मुख्यमंत्री में कंडीशन क्या हो गई, मुख्यमंत्री में कंडीशन हो गई कि सामान्य गांव जिनकी जनसंख्या या तो 500 हो या 500 से कम। याद रखना कम शब्द यहाँ जुड़ गया, जबकि प्रधानमंत्री में क्या था, अधिक। इसी प्रकार से आदिवासी, आदिवासी जो गांव हैं उनके लिए कंडीशन क्या है, ऐसे आदिवासी गांव जिनकी जनसंख्या या तो, आ, 250 हो या 250 से कम हो, ठीक है, या तो 250 हो या 250 से कम हो, ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब क्वेश्चन पे आते हैं। अब ये आपने कंडीशन समझ ली इसकी, सामान्य क्षेत्रों के लिए 500 या 500 से कम, आदिवासी गांव के लिए 250 या उससे कम।
तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत सामान्य एवं आदिवासी क्षेत्रों में किन गांवों को बारहमासी सड़कों से जोड़ा जाएगा? तो देखिए ऑप्शन आपके आंसर कैसे हो जाएगा, ए, सामान्य गांव जिनके लिए जनसंख्या 500 या 500 से कम हो, या आदिवासी गांव जिनके लिए जनसंख्या 250 या 250 से क्या हो, कम हो। तो कम कम शब्द वाले आपके ऑप्शन सही हो जाएंगे। चलिए तो देख लेते हैं भाई इसमें। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आप देखिएगा, सामान्य क्षेत्रों में 500 से कम तथा आदिवासी क्षेत्रों में 250 से कम। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल सही है। तो मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना में ऐसे गांव को कवर किया जाता है जिनकी सामान्य क्षेत्रों में जिनकी जनसंख्या सामान्य गांवों के लिए जनसंख्या 500 या 500 से कम हो एवं आदिवासी गांव के लिए जनसंख्या 250, 250 या 250 से कम हो। तो इसका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, अभी हाल ही में ARS सुविधा का मध्य प्रदेश में शुभारंभ किया गया। देखिए सारे क्वेश्चन मैं अपनी लास्ट वाली वीडियो में बना चुका हूँ, बहुत डिटेल में मैंने बनाए हैं, ठीक है। वहाँ पे मैंने ARS सुविधा भी पढ़ाया था और आप लोगों के लिए तो ये नया क्वेश्चन होगा, तो ये नया क्वेश्चन मैंने लिया है, अभी लेटेस्ट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने क्या किया है, जो हमारी एमपी गवर्नमेंट है उसने ARS सुविधा का शुभारंभ किया है। अब ये ARS सुविधा क्या होती है? देखिए ARS की फुल फॉर्म होती है एक्सीडेंट रेस्पॉन्स सिस्टम। क्या होती है? एक्सीडेंट रेस्पॉन्स सिस्टम, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड। आपसे इनने क्या पूछा है, फुल फॉर्म ही पूछी है कि मध्य प्रदेश में ARS सुविधा का मध्य प्रदेश में शुभारंभ किया गया, ARS की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, एक्सीडेंट रेस्पॉन्स सिस्टम। तो एक्सीडेंट रेस्पॉन्स सिस्टम इसकी फुल फॉर्म होती है। अब देखिए ARS होता क्या है, मध्य प्रदेश सरकार ने क्या किया है, ARS सुविधा का शुभारंभ किया है। इसमें यह बोला है कि अगर आप किसी नेशनल हाईवे से जा रहे हो या आप किसी राज्य राजमार्ग यानी स्टेट हाईवे से गुजर रहे हो या आप किसी जिला मार्ग यानी डिस्ट्रिक्ट रोड से होकर गुजर रहे हो या आप मध्य प्रदेश में कहीं से भी होकर गुजर रहे हो, अगर आप रोड पे किसी भी प्रकार का कोई एक्सीडेंट आप देखते हो या आपको कोई मेडिकल इमरजेंसी की आवश्यकता हो रोड पे, ठीक है, कहाँ पे, नेशनल हाईवे पे, स्टेट हाईवे पे या जिला मार्ग कहीं पे भी, या आपको अगर रोड पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक में फंसे हो, तो ऐसी कंडीशन में मध्य प्रदेश सरकार ने ARS योजना के अंतर्गत एक टोल फ्री नंबर दिया है 1099। इस 1099 नंबर पे आप कॉल कर दीजिए। इस पे कॉल करने से आप जहां भी फंसे हो उसका तत्काल निवारण मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किया जाएगा। ठीक है, तो एआरएस योजना क्या होती है? एक्सीडेंट रेस्पॉन्स सिस्टम है। आप <clears throat> तीन कंडीशन इसमें कवर की गई हैं, या तो कहीं पे एक्सीडेंट हो गया हो, किसी का किसी का एक्सीडेंट हो गया हो और अगर आपको उसको कॉल करना हो तो उसे आप कहाँ सूचित कर सकते हैं? मध्य प्रदेश सरकार को वन जीरो डबल नाइन पे बोल सकते हैं कि भाई यहाँ पे एक्सीडेंट हो गया है और इनको मेडिकल ट्रीटमेंट की बहुत आवश्यकता है। दूसरा, मेडिकल इमरजेंसी हो तब भी आप कॉल कर सकते हैं। आप कहीं हाईवे वगैरह पे फंसे हो या कि मध्य प्रदेश के अंदर किसी भी रोड पे आप फंसे हो तब भी आप वन जीरो डबल नाइन पे कॉल कर सकते हो। या आप बहुत लंबे ट्रैफिक जाम में फंस गए हो जो पाँच पाँच छः छः घंटे के लिए भी सॉल्व नहीं हो पा रहा, तब भी आप वन जीरो डबल नाइन। तो ए आर एस, तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है आपको कि बताइए one zero double nine toll free number किस योजना के तहत जारी किया गया? <clears throat> तो ए आर एस योजना के तहत जारी किया गया। <clears throat> हो गया भाई क्लियर। तो अभी हाल ही में ए आर एस सुविधा स्टार्ट की गई थी, तो उस ए आर एस की फुल फॉर्म क्या है? एक्सीडेंट रेस्पॉन्स सिस्टम। ठीक है, ओके। और किसके लिए? एक्सीडेंट मेडिकल इमरजेंसी के लिए आप टोल फ्री नंबर पर कॉल कर सकते हो। क्लियर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो हमारा अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ठीक है, और ये question number twenty, okay, question number twenty है हमारा। अभी हाल ही में एशियाई विकास बैंक के द्वारा मध्य प्रदेश सरकार को कितने करोड़ डॉलर की ऋण राशि उपलब्ध कराई गई? तो देखिए भाई, A D B, Asian Development Bank, इस एशियन डेवलपमेंट बैंक ने मध्य प्रदेश सरकार को उनचास करोड़ डॉलर की, कितने की भाई? ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही है, उनचास करोड़ डॉलर की ऋण राशि उपलब्ध कराई है। ठीक है, तो उनचास करोड़ डॉलर की ऋण राशि, ये सारे ऑप्शन है पचास, उनचास, सत्तर, पचहत्तर, इसमें तो सही है आपका आंसर क्या है? तो आपका जो सही आंसर है वो है उनचास करोड़ डॉलर। अब देखिएगा A D B, Asian Development Bank, Asian Development Bank का जो मुख्यालय है वो है आपका कहाँ? फिलीपींस में। ठीक है, फिलीपींस में इसका मुख्यालय है और इसमें सबसे ज़्यादा जो अमाउंट है वो चाइना का है। तो एडीबी बैंक ने मध्य प्रदेश सरकार को उनचास करोड़ उनचास करोड़ डॉलर का लोन का ऑफर किया है और इस उनचास करोड़ डॉलर के लोन का जो उपयोग किया जाएगा वो सोलह सौ किलोमीटर लंबे रोडों की मरम्मत के लिए किया जाएगा। ठीक है, तो एडीबी बैंक ने सोलह सौ उनचास करोड़ डॉलर का जो लोन दिया है वो सोलह सौ किलोमीटर जो लंबी लोन है, सोलह सौ किलोमीटर जो लंबी सड़क मार्ग हैं उनकी मरम्मत एवं उन्नयन के लिए दिए हैं। अब इस सोलह सौ किलोमीटर में जो आपके सात सौ पचास किलोमीटर हैं वो तो हो गए स्टेट हाईवे कवर, राज्य राजमार्ग, और बाकी का बचा आठ सौ पचास, आठ सौ पचास किलोमीटर में आपके जो डिस्ट्रिक्ट रोड हैं, जिला मार्ग कवर होते हैं। अब सुनना अच्छे से, एडीबी बैंक ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, एशियाई विकास बैंक ने मध्य प्रदेश सरकार को उनचास करोड़ डॉलर का लोन दिया। और मध्य प्रदेश सरकार ये बोली कि हमें 1600 किलोमीटर लंबी जो सड़कें हैं उनका निर्माण एवं मरम्मत का काम करना है। ओके, अब इस 1600 किलोमीटर में से जो राज्य राजमार्ग हैं यानी स्टेट हाईवेज हैं वो 750 किलोमीटर लंबे हैं। ठीक है, अब इन 750 किलोमीटर लंबे जो राज्य राजमार्ग हैं इनका उन्नयन यानी मरम्मत की जाएगी, ये आपको याद रखना है। 1600 किलोमीटर में से 750 किलोमीटर लंबे जो राज्य राजमार्ग हैं इनका उन्नयन यानी मरम्मत यानी रिनोवेशन का काम किया जाएगा। और जो शेष बचे 850 किलोमीटर ये जिला मार्ग है। इन जिला मार्गों पे क्या किया जाएगा कि ये जिला मार्ग अभी सिंगल लेन है, इन सिंगल लेन को हम किसमें बने कन्वर्ट करेंगे, डबल लेन में। क्लियर हो गया भाई। तो जिला मार्गों को सिंगल लेन से क्या किया जाएगा, डबल लेन किया जाएगा और राज्य राजमार्गों की मरम्मत की जाएगी, प्रोन्नयन किया जाएगा। तो अभी क्वेश्चन आपको आएगा, बताइए अभी अभी किस बैंक ने मध्य प्रदेश सरकार को उनचास करोड़ डॉलर की सहायता राशि दी है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने मध्य प्रदेश सरकार को उनचास करोड़ डॉलर की सहायता राशि दी है। किसके लिए? 1600 किलोमीटर लंबी जो सड़क है उनका मरम्मत, उन्नयन एवं आ, सिंगल लेन से डबल लेन में कन्वर्ट करने के लिए। तो उसको दो भागों में तोड़ दिया था हमने, साढ़े सात सौ और आठ सौ पचास। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका, okay question number twenty one. Question number twenty one क्या बोलता है? मध्य प्रदेश का जो आर्थिक सर्वेक्षण हुआ था 2018-19 के अनुसार मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? ठीक है, तो मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो 2018-19 के आर्थिक सर्वेक्षण जो हमने पढ़ा था अपने लास्ट वाले लेक्चर में, उसके अनुसार मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की जो कुल लंबाई है वो 8010 किलोमीटर है। कितनी लंबाई है भाई? 8010 किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश से मध्य प्रदेश में है। ये 2018-19 का सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे बोलता है। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के हिसाब से मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो देखिए राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के हिसाब से मध्य प्रदेश का देश में चौथा स्थान है, फोर्थ रैंक है। ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा इसका। कैसे है? तो देखिए पहले स्थान पे कौन है? तो पहले स्थान पे है आपका महाराष्ट्र। ठीक है, महाराष्ट्र में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई लगभग सत्रह हजार के ऊपर है। सेकंड नंबर पे आएगा आपका यूपी, उत्तर प्रदेश। ठीक है, नेशनल हाईवे की, नेशनल हाईवे की लंबाई के हिसाब से पूरे देश में सेकंड नंबर पे है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में जो नेशनल हाईवे की जो लंबाई है वो ग्यारह हजार के ऊपर है। थर्ड नंबर पे आपका है राजस्थान।
राजस्थान में जो नेशनल हाईवे की जो लंबाई है वो दस हज़ार किलोमीटर के ऊपर है। और फोर्थ नंबर पे आपका आता है एमपी। एमपी में जो राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई है वो आठ हज़ार किलोमीटर के ऊपर है। ठीक है, तो राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के हिसाब से मध्य प्रदेश का देश में कौन सी रैंक है? फोर्थ रैंक है, चौथा स्थान है। ओके, चलिए, thank you. Oh sorry, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश सड़क परिवहन निगम का विघटन किस वर्ष हुआ था? देखिए हम ये ऑलरेडी कवर कर चुके हैं कि मध्य प्रदेश सड़क परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी, तो एक जून 1962 को हुई थी। ठीक है, और इसका विघटन कब हुआ था? विघटन मतलब इसे खत्म कब किया गया था? तो इसको खत्म किया गया था थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2002 को। ठीक है, इकतीस दिसंबर 2002 को मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम का विघटन किया गया था। मध्य प्रदेश सरकार ने एक अधिसूचना जारी करके इसका विघटन किया था। ओके, क्यों किया था? क्योंकि भाई ये लॉस में जा रहा था, बहुत बहुत सारे लॉस में ये जा रहा था, तो इतना लॉस जो है मध्य प्रदेश की सरकार बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। तो उसने बोला कि अब हमें बसें रखनी ही नहीं है, हम तो जो प्राइवेट बसें हैं उनको अनुबंध के आधार पर चलवाएंगे। इसलिए मध्य प्रदेश राज्य परिवहन निगम का विघटन जो है वो इकतीस दिसंबर 2002 को कर दिया गया। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं, Question number twenty fourth. Question number twenty fourth बोलता है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अनुसार मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल संख्या कितनी है? सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, देखिए ये इंपॉर्टेंट लाइन है, सही, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। अब इनकी जो वेबसाइट पे आप जाओगे तो इनकी वेबसाइट पे इन्हें बोला है कि मध्य प्रदेश से कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग होके गुजरते हैं, तो इनकी वेबसाइट पे ये सूचना उपलब्ध है। तो उसमें 40 राष्ट्रीय राजमार्ग ऐसे हैं जो मध्य प्रदेश से होके गुजरते हैं। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को हम इंग्लिश में बोलते हैं M O R T H. इसकी फुल फॉर्म होती है ministry of road transport and highways. फिर से सुनिएगा, ministry of road transport and highways. इसकी वेबसाइट पे आप जाएंगे तो इसकी वेबसाइट पे एक पूरी नेशनल हाईवेज़ की पीडीएफ है जिसमें मध्य प्रदेश के सामने 40 नेशनल हाईवेज़ के नंबर पूरे लिखे हुए हैं। इसलिए मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल संख्या सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अनुसार कितनी है? 40 है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन कवर करते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपका, मध्य प्रदेश का सबसे लंबा राज्य राजमार्ग कौन सा है? मध्य प्रदेश का सबसे लंबा राज्य राजमार्ग कौन सा है? तो देखिए मध्य प्रदेश का जो सबसे लंबा राज्य राजमार्ग है वो है आपका एस एच नाइनटीन। ठीक है, राज्य राजमार्ग मतलब स्टेट हाईवे, एस एच बोलते हैं, एस एच नाइनटीन, उन्नीस नंबर का। ये कहाँ से कहाँ तक जाता है? तो ये जैतपुर से, जैतपुर कहाँ पड़ता है? जैतपुर जैतपुर आपका पड़ता है उत्तर प्रदेश में। तो जैतपुर से कहाँ तक जाता है? जैतपुर से ये छिंदवाड़ा तक जाता है। छिंदवाड़ा कहाँ है? मध्य प्रदेश में, ठीक है, एमपी में। तो जैतपुर से एमपी के छिंदवाड़ा तक जाता है। इसकी जो कुल लंबाई है <clears throat> एस एच नाइनटीन की कुल लंबाई है seven forty three kilometre, seven forty three kilometre. तो मध्य प्रदेश का सबसे लंबा राज्य मार्ग है आपका स्टेट हाईवे नंबर 19। तो ये आज हमने एक बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं कवर कर लिए। हो सकता है कि और भी क्वेश्चंस हों इसमें, मैं वो भी वीडियो बनाऊंगा। So thank you so much, please keep watching, thank you.